Hey boys girls and kids, China का लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को क्रॉस करके भारत में घुसपैठ करना, भारत का एक अंधकार में स्टांस लेना जो कि गवर्नमेंट के कंफ्यूजिंग क्लेम्स और ब्लर्ड फैक्ट्स को देखने से पता चलता है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी एक एग्रेसिव मिलिट्री टॉक और एग्रेसिव स्टांस के लिए जाती, जानी जाती है अगर नेशनल security की बात करते हैं। बात चाहे पाकिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक की हो या फिर एग्रेसिवली 370 आर्टिकल का हटाया जाना, लेकिन इस बार India China के स्टैंड ऑफ में कुछ कंफ्यूजिंग स्टांस या स्टेटमेंट्स देखने को मिली। जून महीना 2020 में गवर्नमेंट बताती है कि किसी तरह का कोई भी चाइनीज़ एग्रेशन नहीं है India में, और जो मीडिया है India का वो भी क्लियरली नहीं बता पाता है अप्रैल मंथ तक कि कोई चाइनीज़ सोल्जर्स एलएसी क्रॉस करके इंडियन टेरिटरी में आए हुए हैं या फिर People's Liberation Army Indian territory में कोई अपनी पोस्ट्स को ऑक्यूपाई करके रखा हुआ है। इसी तरह जो डिस्कशंस हैं डिसएंगेजमेंट पे वो भी क्लियरली नहीं बताई जा रही हैं। अगेन 20 जून को गवर्नमेंट का स्टांस था या क्लेम था कि किसी तरह का कोई इंट्रूजन नहीं हुआ है। 17 जून को एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर ये कहते हैं कि गलवान वैली में कुछ स्ट्रक्चर इरेक्ट करने की कोशिश करी गई है चाइनीज़ द्वारा। और रिसेंटली सितंबर में India के जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं मिस्टर हर्ष श्रृंगला, वो कहते हैं कि जब तक स्टेटस को मेंटेन नहीं हो जाता तब तक जो बिजनेस है China के साथ वो नॉर्मल नहीं हो पाएगा। तो ये सारी स्टेटमेंट्स कॉन्ट्राडिक्टरी रही हैं। बात करेंगे जो सॉफ्ट स्टेप्स हैं डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में उसकी। एक तरफ गवर्नमेंट जो है वो सॉफ्ट स्टांस लिए हुए है और किसी तरह का जो डाटा है वो रिवील नहीं करना चाहती है। दूसरी तरफ वो China से नेगोशिएशन में भी लगी हुई है ताकि जो चाइनीज़ आर्मी इंडियन टेरिटरी में आई है वो वापस जा सके। मतलब हम युद्ध का जो ऑप्शन है उसको एक्सप्लोर नहीं करना चाहते हैं, टिट फॉर टैट का जो मेजर है उसको, उसको यूज़ नहीं करना चाहते हैं। इसके पीछे कहीं ना कहीं वजह जो पाकिस्तान के लिए जो ऑब्सेशन है India का वही रहती है। अगर हम पाकिस्तान को डिप्लोमेटिकली वॉर में, लड़ाई में हरा देते हैं तो कहीं ना कहीं जो माइलेज है वो ज़्यादा रहता है। बनस्बत अगर China के साथ अगर हम कॉम्प्रोमाइज़ भी कर लेते हैं तो उसका बहुत ज़्यादा फ़र्क India या इंडियंस को नहीं पड़ता है। जब पाकिस्तान से हम लोग लड़ते हैं तो भावनाएं किसी अलग लेवल पे ईडन गार्डन में क्रिकेट मैच जैसी हो जाती हैं India पाकिस्तान के, और वहीं अगर China से अगर हम हार भी जाएं तो 1962 वॉर बहुत सारे लोगों के जहन में नहीं आती है। अब कहीं ना कहीं ये two and half front situation India के सामने आ गई है। एक तरफ China, दूसरी तरफ पाकिस्तान और तीसरी तरफ कश्मीर वैली में हम लोगों की लड़ाई जारी है।
अगर इंटरनेशनली हमारी सपोर्ट की बात देखें तो क्योंकि यूएस प्रेसिडेंट इलेक्शन नवंबर में ड्यू है और वैसे भी जो यूएस के प्रेसिडेंट हैं मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा India नहीं कर सकता है security रिलेटेड मैटर्स में एटलीस्ट। सो इस तरह जो वेस्ट का सपोर्ट है या इंटरनेशनल सपोर्ट है वो भी फ़िलहाल India को आसानी से मिलने का दिखाई नहीं देता है। इसी तरह जो India का एक अप्रोच है China को परसुएड करने का कि आप अपने इलाके में वापस चले जाएं, एलएसी से उस तरफ China की तरफ वापस चले जाएं, वो कहीं ना कहीं जो कैपेसिटी डेफिसिट है इंडियन security फोर्सेस का उसको भी दिखाता है। अगर हम चाइनीज़ और इंडियन मिलिट्री की कैपेबिलिटीज़ को कंपेयर करें तो बहुत ज़्यादा फ़र्क देखने को नहीं मिलता है। लेकिन अगर हम जो ग्रोइंग मॉडर्न कैपेबिलिटीज़ हैं जैसे साइबर security है, स्पेस security है, नेवल कैपेबिलिटीज़ हैं, तो India बहुत पीछे दिखाई देता है China से। हालांकि इंडियन ओशन में इंडियन नेवी का वर्चस्व कायम है, लेकिन चाइनीज़ नेवी का वर्चस्व बहुत बड़े एरिया में है वर्ल्ड वाइड। India भी क्वाड से, जिसमें यूएस, India, जापान और ऑस्ट्रेलिया की नेवीज़ जो हैं एक साथ काम करती हैं, उससे काफ़ी एंथुसियास्टिक है। लेकिन क्योंकि अभी इंडियन जो इकोनॉमी है वो बहुत अच्छा नहीं कर रही थी, ऊपर से कोविड नाइन्टीन की वजह से इकोनॉमी और नीचे आ गई और गवर्नमेंट अभी बेसिक जो एक्सपेंडिचर नीड्स हैं देश की उन्हीं को फुलफिल करने के लायक है और बहुत सारा हम लोग खर्च नहीं कर सकते हैं अपनी कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाने के लिए। इसी तरह जब सोशली देखा जाता है तो India China के बीच में स्टैंड ऑफ उतना नेशनलिज्म का वेव क्रिएट नहीं कर पाया है जितना करगिल वॉर या फिर मुंबई टेरर अटैक के दौरान एक वेव क्रिएट हुआ था, एक नेशनलिज्म का वेव क्रिएट हुआ था। शायद लोगों को भी बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है चाइनीज़ Border पे India का क्या हो रहा है इस बात से। इसीलिए कहीं ना कहीं जो defence का डॉक्ट्रीन है उसको रीथिंक करने की ज़रूरत लगती है। एक पुरानी कहावत है कि इलाह, इलाज से परहेज अच्छा, prevention is better than cure. तो कहीं ना कहीं जो प्रिवेंटिव रिटेलिएशन है उसके ऊपर हमें फोकस करना पड़ेगा रैदर देन प्यूनिटिव रिटेलिएशन या फिर किसी को सज़ा देना। बहुत सालों से, लगभग 1962 के बाद जब से China India का युद्ध हुआ था, जो एलएसी बन गई उस टाइम उसी को India ने मान लिया और काफ़ी सालों से उसमें कोई इंट्रूजन China की तरफ से हुआ भी नहीं। लेकिन पिछले चार महीनों से हमारा ये भ्रम भी टूट गया और China ने बहुत सारी जगह पे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को क्रॉस किया और इंडियन टेरिटरी को एक तरह से हथिया लिया। ये कैसे हो पाया?
या तो इंडियन जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं वो प्रॉपर तरीके का डाटा कलेक्ट कर पाई, या फिर अगर कलेक्ट हुआ भी तो उसको सही ढंग से इंटरप्रेट भी नहीं कर पाई, और या फिर जो उस इंटेलिजेंस के ऊपर पॉलिसी बनाने वाले लोग हैं या कस्टमर्स हैं वो उन वार्निंग्स को सीरियसली नहीं ले पाए। खैर, फॉल्ट किसी का भी रहा हो, सिस्टम फेल हो गया। दूसरी तरफ जो आर्मी का जो कंसेप्ट है डिफेंडिंग the countries borders, वही ना, वहाँ भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम देखने को मिलती है। यह सिंपली एक आउटडेटेड प्रिपरेशन को दिखाता है कि जो चाइनीज़ थ्रेट प्रोड्यूस कर रहे हैं आज की डेट में, वो हमने परसीव ही नहीं किए। आर्मी से यह एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो पाकिस्तान या China के ऊपर अटैक लॉन्च करे प्यूनिटिव ऑफेंसिव की तरह, मतलब उनका इंडियन टेरिटरी को कब्जा करने के बाद हम उनके ऊपर अटैक लॉन्च करें और उनको हराएँ और एनिमी को डिस्ट्रॉय करें और जो उन्होंने लैंड हमारी कब्जा कर लिया था उसको हम वापस ले लें। इसी तरह के माइंड सेट में हम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जब भी China अटैक करेगा इंडियन टेरिटरी के ऊपर तो एक मेजर जो कन्वेंशनल वॉर होगा, उस तरह जैसे 1962 में हुआ था वैसा एक वॉर हो जाएगा और हम लड़ लेंगे और जीत जाएँगे। तो हमारी आर्मी उसी तरह, उसी तरीके से तैयार थी, तैयार है एक तरह से कमांड डिसीजन कोर लेवल पे दिए हुए एरिया को एक लार्ज फॉर्मेशन में डिफेंड करना या फिर दोबारा से कब्जा करना। दूसरी तरफ चाइनीज़ जो फोर्सेस हैं उन्होंने इस तरह से कोई इन्वेशन नहीं किया। उन्होंने बहुत सारी जगहों पर थोड़ा-थोड़ा इंडियन टेरिटरी में आके कब्जा कर लिया। और जैसे पहले हुआ करता था कि चाइनीज़ फोर्सेस एलएसी को क्रॉस करके आगे आती हैं, इंडियन फोर्सेस उसका विरोध करती हैं, कुछ फ्लैग मीटिंग्स होंगी और चाइनीज़ फोर्सेस जो हैं वो वापस चली जाएँगी उस टेरिटरी को छोड़कर। लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। इंडियन आर्म्ड फोर्सेस सेंटर से इंस्ट्रक्शंस मिला हुआ था कि किसी तरह का एग्रेसिव रिस्पॉन्स ना दिया जाए और सिचुएशन को और इन्फ्लामेट ना किया जाए, उसमें और इन्फ्लेम ना हो सिचुएशन। सो ओवरऑल जो लीडरशिप है India की आर्मी, उन्होंने एक तरह से मिसकैलकुलेट कर लिया कि एक कन्वेंशनल लॉन्च होगा चाइनीज़ की तरफ से, और वो नहीं हुआ। रेदर एक साइमल्टेनियस एक्शन हुआ बहुत सारी जगहों में, और एक तरह से चाइनीज़ ने Border को चेंज करने की कोशिश की बिना वॉर को ट्रिगर किए, और भारत को दो ऑप्शंस के साथ छोड़ दिया। एक, लड़ाई शुरू कर दो और चाइनीज़ जो घुस आए हैं India में उनके ऊपर हमला कर दो। दूसरा, कुछ मत करो और जो हो गया सो हो गया। तो इस तरह के जो ज़मीनी कब्जे हैं उनसे निपटने का सबसे आसान तरीका होता है प्रिवेंशन। प्रिवेंशन के तरीके से बिना खून बहाए हम लोग अपनी ज़मीन को बचा सकते हैं। गाँव में भी यही होता है और देश में भी ऐसा ही होता है। तो इस तरह आर्मी का एक डायमेंशनल शिफ्ट जो है उसके सोचने के लेवल पे उसकी ज़रूरत है कि पनिश करने के माइंड मेकअप से निकल कर प्रिवेंट करने का दिमाग बनाया जाए, सोच बनाई जाए, डॉक्ट्रीन बनाई जाए। गाँव में आपके पड़ोसी अगर आपके फील्ड के ऊपर, खेत के ऊपर कब्जा कर लेते हैं तो फिर उसको वापस लेना लड़ाई के सिवा बहुत मुश्किल हो जाता है। तो अच्छा है आप अपने जो बॉर्डर्स हैं, बाउंड्रीज हैं, उनको क्लियर करके रखें, उनको डोमिनेट करके रखें। अब इसका जो सोल्यूशन है वो उस वो स्पीड में छुपा हुआ है। प्रैक्टिस में क्या है, प्रैक्टिकली क्या है कि हम एक सोल्जर्स की चेन तो बना नहीं सकते पूरे Border पे, हाथ से हाथ पकड़कर तो पूरे Border पे सोल्जर्स नहीं खड़े हो सकते हैं, लेकिन एक फास्ट वाइड एरिया सर्वेलेंस जिसके थ्रू डिटेक्ट किया जाए एडवर्सरीज के मूव्स को, कहाँ एडवर्सरी आर्मीज इकट्ठा हो रही हैं, कहाँ वो आगे एडवांस करने का कोशिश कर रही हैं, और फिर जब भी लोकली वो एडवांस करेंगी, निबल करने की कोशिश करेंगी एक पर्टिकुलर प्लेस में, पर्टिकुलर स्पॉट में, तो एक तरह से जो डिवॉल्व्ड कमांड है, जो लोकल रिस्पॉन्स है वो दिया जाए और इमीडिएटली उनको वापस पुश बैक कर दिया जाए। लेकिन अब China की अगर स्ट्रेटजी देखें 62 की वॉर में भी और प्रेजेंटली भी, तो वो बहुत स्पीड से आते हैं और क्विकली लैंड को ग्रैब कर लेते हैं, कब्जा कर लेते हैं लैंड के ऊपर। मीन्स जो स्पीड है वो उनका एसेंस है। तो हमें मिलिट्री को एडवांस में डिटेक्ट करना पड़ेगा और स्विफ्टली और इवन प्री एम्प्टिवली रिएक्ट करना पड़ेगा उन पर्टिकुलर हॉटस्पॉट्स के ऊपर। पीस टाइम में जो लोकल कमांडर्स हैं, they must be authorized to take anticipatory action and go on the offensive और फिल फॉरवर्ड डिफेंसिव पोजीशंस। जो अगस्त लास्ट जो एक इंसिडेंट हुआ था चुशूल में, वो दिखाता है कि ये कैसे किया जा सकता है ग्राउंड में। इसमें जो इंडियन स्पेशल फोर्सेस के ट्रूप्स थे, उन्होंने जो प्रीवियसली अनऑक्यूपाइड हाइट्स थी पेंगोंग सो के साउथ में, उनको ऑक्यूपाई कर लिया था। ये करने से जो फ्यूचर में चाइनीज़ ने मूव प्लान किया था वो मुश्किल में पड़ गए। और इवन जो चाइनीज़ की होल्ड्स थे, कुछ होल्ड्स थे, पुराने होल्ड्स थे, इवन वो भी रिस्क में पड़ गए। और चाइनीज़ का जो पेंगोंग सो के साउथ को हथियाने का जो मंसूबा था वो फेल हो गया। तो इसी तरह से बाकी जगह भी इस तरह के मॉडल्स को इम्प्लीमेंट करने की बात कही जा रही है। और बदकिस्मती से जो China ने बाकी जगह इंडियन टेरिटरी को हथिया लिया, कब्जा कर लिया, वहाँ पे हम लोग पेंगोंग सो का इंसिडेंट को या टैक्टिक्स को इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए थे। अब जो हथियाया जा चुका टेरिटरी है उसको वापस लेने के लिए काफ़ी भारी भरकम इंडियन स्टेट क्राफ्ट का ज़रूरत पड़ेगा। और दूसरी तरफ जो मिलिट्री डिप्लॉयमेंट है, रीइंफोर्समेंट है China की तरफ से, वो बहुत ज़्यादा हो चुका है उसके हथियाई हुई ज़मीन के ऊपर। और जब भारत वापस उसके ऊपर हमला करेगा अपनी ज़मीन को वापस लेने के लिए, तो एक एस्केलेटेड फॉर्म वॉर का हो सकता है। प्रैक्टिकली India को एक लेसन लेने का ज़रूरत है, जैसे वो हमेशा से लेते आ रहा है। करगिल वॉर से पहले भी पहाड़ियाँ खाली करी गई और अभी भी उसी तरह से नया लेसन लेने का ज़रूरत है। फिर भी जैसे इंडियन ओशन में हमने एक मजबूत अपने कदम रखे हुए हैं, वैसे ही हिमालयाज़ में अपने कदमों को और।